नमस्कार दोस्तों, आज का विशेषता क्या है? आज तो Gandhi jayanti है। आज़ादी का कोई मतलब नहीं यदि इसमें गलती करने की आज़ादी शामिल ना हो। Freedom has no meaning if it does not include the freedom to make mistakes. आप लोगों को पता है कि यह किसका कहना है? नहीं तो मैं बताऊंगी। यह हमारे राष्ट्रपिता महात्मा Gandhiji का कहना है। आइए मैं Shyla आप लोगों को स्वागत करती हूँ। सुनिए Gandhiji के बारे में। 2 अक्टूबर 1869 को महात्मा गांधी का जन्म गुजरात के पोरबंदर में हुआ था। वही दिन हम Gandhi jayanti के रूप में मनाते हैं। Gandhiji के पिता का नाम करमचंद गांधी, जो राजकोट के दीवान थे, और इनकी माता का नाम पुतली बाई। Gandhiji की मातृभाषा गुजराती थी। इस दिन को विश्व अहिंसा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, that is International Day of Non Violence. 15 जून 2007 को संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा अक्टूबर 2 को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में घोषित किया। महात्मा Gandhiji को भारत का राष्ट्रपिता भी कहा जाता है। राष्ट्रपिता की उपाधि सुभाष चंद्र बोस ने दी थी। भारत में Gandhi jayanti कैसे मनाई जाती है, आइए उसके बारे में भी बताऊंगी। भारत में Gandhi jayanti प्रार्थना सभाओं और राजघाट नई दिल्ली में गांधी प्रतिमा के सामने श्रद्धांजलि देकर राष्ट्रीय अवकाश के रूप में मनाई जाती है। Gandhiji ने अपनी आत्मकथा the story of my experiments with truth में दर्शन और अपने जीवन के मार्ग का वर्णन किया है। Gandhiji का लक्ष्य अहिंसा, ईमानदार और स्वच्छ प्रथाओं के माध्यम से एक नए समाज का निर्माण करना था। 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे नामक व्यक्ति ने Gandhiji को गोली मारकर हत्या कर दी थी। हमारे देश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी एक महापुरुष थे, मानवता के संरक्षक थे। वे सत्य और अहिंसा के पुजारी थे। हम उन्हें बापू भी कहते हैं। Gandhiji का सबसे प्रेरणादायक एक उदाहरण सुनिए। खुद को जानना है तो दूसरों की सेवा में डूब जाओ।
Gandhiji दुनिया को यह साबित कर दिखाया कि अहिंसा के मार्ग से स्वतंत्रता हासिल की जा सकती है। हमारी आज़ादी और भारत की स्वतंत्रता उन्हीं की देन है। इतना तो है। धन्यवाद।